Students, today we will read rest of the chapter, chapter number 3, part 1, his first flight. Still, they took no notice of him. फिर भी उन्होंने, उन्होंने means his parents, brothers and sister, उन्होंने उस पर कोई भी ध्यान नहीं दिया. किस चीश पर ध्यान नहीं दिया? कि जो little bird, seagal था, उसने कोशिश की कि वो एक पैर पर खड़ा हुआ, दूसरा पैर उसने अपने पंखों के नीचे चुपा लिया, he closed one eye, then the other, उसने एक आख बन की और फिर दूसरी और वो ये pretend कर रहा था, ये show कर रहा था, जैसे कि वो सोया हो, बट फिर भी किसी ने उस पर ध्यान नहीं दिया, he saw his two brothers and his sister lying on the plateau, dozing with their heads, sunk into their necks, उसने देखा कि उसके जो दोनों भाई हैं और उसकी बेहन जो है, वो सोय हुए थे, गर्दनों में सिर जुका कर, his father was preening the feathers on his wife's back, उसके father जो थे, वो preening कर रहे थे, clear कर रहे थे, maintain कर रहे थे, so preening is clearing or maintaining, उसके father maintain कर रहे थे, पंखो को, जो कि उसके white back पर लगे हुए थे, only his mother was looking at him, सिर्फ उसकी मा थी, जो उसकी तरफ देख रही थी, she was standing on a little high hump on the plateau, प्लैटू पर थोड़ी उच्चाई पर उसकी मा खड़ी थी, her white breast thrust forward, उसकी जो white breast थी, चाती थी, वो आगे की जो निकली हुई थी, now and again, thrust means pushed, now and again, she tore at a piece of fish, बार बार वो मचली का एक टुकडा काट ती, या फाट ती, that lay at her feet, जो कि उसके पैरों में पड़ा था, and then scrapped east side of her beak, scrapped means रगड़ना, फिर अपनी बीक की अपनी चोच की दोनों साइड को रगड़ती on the rock, चतान पर, the side of the food maddened him, him means सीगल की बात हो रही है, तो food की ये जो side थी, food का ये जो नजारा था, उसने सीगल को पागल कर दिया, कि कैसे उसकी मा बार बार fish को, fish के pieces को काट रही थी, और beak को रगड़ रही थी दोनों side से, तो ये सब side देखकर, ये सब नजारा देखकर, सीगल पागल हो कितना पसंद था, scrapping his beak now and again, बार बार चोंच को इस तरीके से रगड़ना, to wet it, to wet it means to sharpen it, उसको तीखा करने के लिए, चटान से रगड़ना, उसे कितना पसंद था, गा, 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 he cried, begging her to bring him some food, गा, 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 मतलब इस तरीके से अवाज निकालके, वो चिला रहा था, request कर रहा था अपनी मदर से, कि वो उसे कुछ खाना दे, भोजन दे, गा, कोल, आ, she screamed back, directly, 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 गा, कोल, आ, कहकर, उसकी माँ वापिस उस पर चिलाई, derisively means, ridiculously, गुसे से, but he kept calling, plaintively, लेकिन, उदासी पुर्वक, sadly, वो उन्हें बुलाता रहा अपनी मदर को, and after a minute or so, a minute or so means, एक या दो मिनट के बाद, he uttered a joyful scream, वो बहुत खुशी से चिलाया, his mother had picked up a piece of the fish, उसकी मदर ने फिश का एक पीस उठाया, and was flying across to him, और उसकी और उड़ी, with it, उस टुकडे के साथ, he leaned out eagerly, वो excited होकर आगे की और जुका, कोन, सीगल, tapping the rock with his feet, चत्तान को अपने पैरो से tap करते हुए, पीटते हुए, या tapping की अवाज करते हुए, trying to get nearer to her, ये कोशिश करते हुए, कि वो अपनी मा के पास पहुच जाए, as she flew across, जैसे ही वो पास से उड़कर जाएगी, but when she was just opposite to him, पर जैसे ही वो उसके सामने वाली चत्तान पर आई, she halted, वो रुक गई, her wings motionless, उसके जो wings थे, उनमें कोई motion नहीं थी, वो भी रुक गई, still हो गई, the piece of fish in her beak, almost within reach of his beak, जो उसकी मा की, जो उसकी मदर की beak में पीस था फिश का, वो उसकी पहुच तक आने ही वाला था, almost उसकी पहुच तक आ गया था, सीगल की पहुच तक, he waited a moment in surprise, खुश होकर उसने एक शन वेट किया, एक पल के लिए वेट किया, wondering why she did not come nearer, और फिर हैरान हो रहा था कि वो उसके पास क्यों नहीं आई, she means mother, and then, और फिर, maddened by hunger, भूख से पागल, he dived at the fish, उसने फिश की और डुबकी लगाई, with a loud scream, he fell outwards, आगे की और बहुते चिलाते हुए वो गिरा, and downwards into space, और फिर धर्ती में नीचे की और, seized him, फिर एक बहुत ज्यादा खतरनाक डर ने उसे seized कर दिया, उसे रोक दिया, still कर दिया, and his heart stowed still, और उसका दिल भी वहीं रुक गया, he could hear nothing, वो कुछ भी नहीं सुन पा रहा था, but it only lasted a minute, लेकिन जो सब कुछ भी वो ये feel कर रहा था, कि वो डर के कारण रुक गया, उसका दिल रुक गया, वो कुछ सुन नहीं पा रहा था, ये सब कुछ सिर्फ एक मिनेट तक चला, उसने महसूस किया कि उसके पंक जो है, वो बाहर की तरफ फैल रही है, उड़ रही है, दो विंड रुज़ अगेंस्ट हिस ब्रेस्ट फैदर्स, जो विंड है वो टकरा रही है उसके ब्रेस्ट फैदर्स के साथ, देन अंडर हिस टमक उसके पेट के नीचे, उसके पंको के साथ, वो फील कर सकता था, जो उसके पंको के किनारे थे, उनसे हवा को कटते हुए, अब वो नीचे की ओर नहीं गिर रहा था सिरके बल, वो धीरे धीरे उड रहा था, धीरे धीरे, उसे थोड़े चक्कर आ रहे थे, फिर उसने अपने पंक फढ़ाए, फढ़ फढ़ाए, और उपर की ओर उड़ गया, गा, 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 कोल आ, गये और कैसे गये, चिलाते हुए, चिलाते हुए, उसने देखा कि उसके दोनों भाई और उसकी बहन उसके चारों और उड रहे हैं, curved ting, hand banking, hand suaring and diving, carving means leaping like a horse, एक खोड़े की तरह उचालते हुए, banking, banking means flying higher with one wing than another, कि एक पंक से ज़्यादा उड़ते हुए, ज़्यादा उड़ते हुए, मतलब की तिर्ची उपर उड़ती हुए, और diving, डुबकी लगाती हुए, then he completely forgot फिर वो पूरी तरहिके से भूल गया that he had not always been able to fly कि वो हमेशा से उड़ नहीं सकता था he commended himself to dive and saw and curve श्रीकिंग श्रीली फिर वो श्रीली मिन्स तेज श्रीकिंग मिन्स चिलाना फिर वो तेज चिलाता हुआ आगे की और उचल कर उपर चड़ने और डुबकी लगाने लगा he was near the sea now अब वो समुंदर के पास था flying straight over it facing straight out over the ocean ठीक उसके उपर से वह उड़ रहा था he saw a vast green sea beneath him उसने एक बहुत बड़ा समुंदर अपने नीचे देखा with little ridges moving over it कि छोटे-छोटे mounts तो जो थे मतलब छोटा-छोटा जो उठाव था जो तीले थे छोटे-छोटे वो उसके उपर थे and he turned his beak sideways sideways दोनो तरफ उसने अपनी चोज घुमाई and cowed amusedly amusedly means happily खुश होते हुए वो काए-काए करने लगा cowed is a sound produced by birds तो वो काए-काए करने लगा खुश होकर his parents and his brothers and sister उसके parents, उसके दोनों भाई और उसकी बहन had landed on this green flooring ahead of him वो भी land कर गए, नीचे उतर गए उसके सामने वाले green first पर they were beckoning to him वो उसे इशारा कर रहे थे calling shrilly और चिला कर उसे बुला रहे थे he dropped his legs उसने अपनी जो टांगे थी नीचे की और की to stand on the green sea ताकि वो green sea के उपर खड़ा हो जाए his legs sank into it लेकिन उसकी जो टांगे थी वो उसके अंदर डूब गई किसके अंदर? green sea के अंदर he screamed with fright वो दर से चिलाया and attempted to rise again फिर से उसने उपर उठने की कोशिश की flapping his wings अपने पंखो को फैलाने की कोशिश की but he was tired लेकिन अब वो थक गया था and weak कमजोर फील कर रहा था with hunger भूग की वज़ा से and he could not rise और वो उपर नहीं उठ सका exhausted by the strange exercises वो खुद को भूद थका हुआ फील कर रहा था ऐसी strange exercise की वज़ा से मतलब ऐसी strange क्योंकि उसको लगी नहीं रहा था कि वो कभी उड़ पाएगा तो उसके लिए तो ये एक strange exercise थी his feet sank into the green sea उसके जो पैर थे वो green sea के अंदर हरे समूंदर के अंदर डूब कए and then और फिर his belly touched it और फिर उसकी belly ने उसे touch किया and he sank no farther और उसके बाद वो आगे नहीं डूबा he was floating on it वो उस पर तैर रहा था and around him his family was screaming और उसके सामने उसकी family चिला रही थी praising him उसकी तारीफ कर रहे थे and their beaks were offering him scraps of dogfish और उनकी जो चोश थी उसमें वो offer कर रहे थे उसे dogfish के scraps dogfish के जो अफशेश थे या आप कहा सकते हैं टुकडे वो उसे offer कर रहे थे he had made his first flight finally जो bird seagal था उसने अपनी पहली उडान भरी so students part one is completed and from this story his first flight part one we learnt that nothing is impossible if you are if we try if we do hard work we can achieve anything as the little bird seagal learnt to fly and finally he made his first flight thank you